नमोवा। तो आप एक Genshin Impact प्लेयर हो और आप एक वर्ल्ड क्वेस्ट कर रहे हो, सब सही चल रहा है, लेकिन एक पॉइंट आता है जब आप इतना सारा डायलॉग पढ़ के बोर होने लगते हो और सोचते हो कि यार चलो स्किप करो ये सब, आगे बढ़ते हैं। आप अपना माउस लेके स्क्रीन पे skip button ढूंढते हो, लेकिन फिर ये देख के आपको रोना आ जाता है कि आपके पास इस डायलॉग को पूरा सुनने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि इस छोटी सी इंडी कंपनी ने अपने डेवलपर्स को इतना पैसा ही नहीं दिया कि वो एक skip button कोड कर सके गेम में। आप डिप्रेस हो जाते हो और मन मार के डायलॉग पूरा सुन के गेम में आगे बढ़ते हो। अगर आप भी ये सब फेस कर रहे हो then I have some bad news for you. Genshin Impact में कभी भी आपको स्टोरी skip button नहीं मिलेगा। पर ऐसा है क्यों? क्या कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से होयोवर्स Genshin Impact में कोई स्टोरी skip button नहीं दे रहा अपने प्लेयर्स को इतनी रिक्वेस्ट करने के बाद भी? होयोवर्स ने ऐसी कोई स्टेटमेंट तो नहीं दी है इस मैटर के रिगार्डिंग, तो जो भी पॉइंट्स मैं डिस्कस करने वाला हूं वो सब मेरे पर्सनल ओपिनियंस हैं कि मुझे क्या लगता है कि गेंशिन अपने प्लेयर बेस को 100 पेज की स्टोरी सुना के खून के आंसू क्यों रुला रहा है। Reason number one, technical reason. Video games एक इंटरैक्टिव नैरेटिव मीडियम है, मतलब इनमें प्लेयर्स का इनपुट और प्री डिटरमिन्ड स्टोरी दोनों इन्वॉल्व होते हैं। कुछ गेम्स में आपके इनपुट के बेसिस पे स्टोरी चेंज होती है और कुछ में स्टोरी प्री डिटरमिन्ड होती है, और जो भी डायलॉग चॉइसेस आपको मिलते हैं उनका ओवरऑल स्टोरी पे ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। इसी वजह से चॉइस बेस्ड गेम्स जैसे कि लाइफ स्ट्रेंज में आपको skip button नहीं मिल सकता, क्योंकि गेम की स्टोरी लिटरली इस चीज पे डिपेंड करती है कि आपके इंटरेक्शंस दूसरे Characters के साथ कैसे रहते हैं और आपकी डायलॉग चॉइसेस कैसी है। बट ये दिक्कत गेंशिन में नहीं है। गेंशिन में इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप डायलॉग क्या चूज करते हो, आपकी स्टोरी वैसे ही चलेगी जैसा कि पहले से डिसाइडेड है। तो दूसरा रीजन ये लगता है कि बहुत सी दूसरी गेम्स की तरह Genshin Impact अपने कट सीन्स को बैकग्राउंड में हो रही लोडिंग को छुपाने के लिए यूज करता है। देखो, एक चीज गेमिंग में skip button ना होने से भी ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है और वो है कई मिनट तक लंबा लोडिंग स्क्रीन। गेम को लोडिंग कहीं ना कहीं और किसी ना किसी तरह से तो करनी ही है। वो अपने नेक्स्ट सीन के बीच में या तो डायलॉग वाले कट सीन्स डाल सकते हैं या फिर एक स्टैटिक लोडिंग स्क्रीन। अब आप डिसाइड करो कि क्या ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होगा। अब यहाँ एक बात ये आती है कि होंकाई स्टार रेल भी तो होयोवर्स की गेम है, उसका नैरेटिव स्ट्रक्चर भी बिल्कुल गेंशिन जैसा ही है, बट वहां तो skip button है और बात तो सही है। तो फिर क्या रीजन हो सकता है skip button ना देने का? Well, possible reason number two, narrative structure of the game. देखो, Genshin Impact की Quests मोर और लेस एक मूवी की तरह प्ले करती है। 90% ऑफ द टाइम आपको गेंशिन एक कट सीन में रखता है और बाकी बचे 10% में आप gameplay खेलते हो। तो Genshin Impact एक नैरेटिव हैवी गेम है, ना कि gameplay हैवी। गेंशिन का gameplay जैसे कि एलिमेंटल रिएक्शंस, मॉन्स्टर फाइटिंग, ये गेंशिन के नैरेटिव के बाहर एग्जिस्ट करते हैं। बाकी गेम्स की तरह gameplay नैरेटिव का पार्ट नहीं है, ये दोनों गेम में अलग अलग एग्जिस्ट करते हैं। तो एक गेम कंपनी जिसने अपने क्वेस्ट के रिसोर्सेज का 90% अपने स्टोरी नैरेशन में इन्वेस्ट किया है, वो नहीं चाहेगा कि आप उनकी उस मेहनत को स्किप करके सीधा 10% gameplay पे पहुंच जाओ, क्योंकि कई बार एक कट सीन इतना बड़ा होता है कि वो शुरू होने से पहले जो आप कर रहे थे और उसके खत्म होने के बाद जो आपको करना है वो बहुत ही ड्रास्टिकली डिफरेंट हो सकता है। एक एग्जांपल देकर समझाता हूँ। And spoiler alert for Inazuma Archon quest here. Inazuma की Arkhon क्वेस्ट में जब राइडन शोगन तोमा को कैप्चर करके उसका विजन लेने वाली होती है, तो वो पूरा कट सीन कुछ इस तरह से प्ले होता अगर आपके पास एक skip button होता।
How strange. It's never this quiet here. Thoma's playing his ventriloquist game again, huh?
देखा कितना ज्यादा जारिंग है ये देखना। कट सीन्स आपको एक प्लॉट पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक बिना शॉक किए ले जाते हैं और आप दो प्लॉट पॉइंट्स को इजीली कनेक्ट कर पाते हो। ये नहीं कि एक मिनट आप एक टी हाउस के अंदर एंटर करते हो और स्किप के बाद सीधा गॉड ऑफ थंडर के साथ फाइट। होयो चाहता है कि आप स्टोरी में इन्वेस्टेड रहो। इसका भी काउंटर आर्ग्यूमेंट एग्जिस्ट करता है और वो ये है कि बहुत से गेमर्स को स्टोरी से कुछ लेना देना नहीं है, उन्हें बस gameplay में जाना है। बट अब आता है तीसरा रीजन जो मुझे लगता है कि होयो को स्किप बटन देने से प्रिवेंट कर रहा है, और वो है रीजन नंबर थ्री, बिजनेस रीजंस। देखो, होयो चाहता है कि आप स्टोरी में इन्वेस्टेड रहो, ये तो मैंने आपको बताया, क्योंकि स्टोरी में इन्वेस्टेड रहोगे तो स्टोरी के Characters में इन्वेस्टेड रहोगे और जितना कैरेक्टर से लगाव होगा आपको उतना ही आप उन्हें पुल करने का सोचोगे। क्योंकि कुछ लोग कैरेक्टर सिर्फ इसलिए पुल कर लेते हैं क्योंकि उन्हें कैरेक्टर स्टोरी में बहुत अच्छा लगा। मैंने पर्सनली न्यूविलेट सिर्फ इसलिए पुल किया था कि उससे मैं पर्सनल लेवल पे बहुत ज्यादा कनेक्ट हुआ गेम के अंदर। अगर मैं पूरी स्टोरी स्किप कर देता तो मुझे मोटा मोटा तो पता होता कि ये कैरेक्टर कौन है और क्या करता है, बट शायद मैं उसे पुल नहीं करता क्योंकि मुझे एक और डीपीएस नहीं चाहिए था। बट न्यूविलेट की स्टोरी और उसके ब्यूटीफुल कैरेक्टर आर्क ने मुझे न्यूविलेट को पुल करने पे मजबूर कर दिया। दूसरी चीज ये भी है कि जब आप स्टोरी स्किप नहीं करते हो तो आप गेम में ज्यादा टाइम तक लॉक्ड इन रहते हो, क्योंकि क्वेस्ट पूरी करने के लिए आपको स्टोरी से तो होके जाना ही होगा, और ये एक प्लेयर के एवरेज प्ले टाइम को बढ़ाने का बहुत बढ़िया तरीका है। होयो अपने प्लेयर्स के एवरेज लॉग इन टाइम को अपनी इन्वेस्टर मीटिंग या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में फ्लेक्स कर सकता है कि देखो लोग कितना हमारी गेम में इन्वेस्ट करते हैं, भले ही वो इन्वेस्टेड टाइम फोर्स्ड हो। तो ये हो गए तीन रीजंस जो मुझे लगता है कि होयो अपनी गेम्स में क्यों एक स्टोरी स्किप करने का बटन नहीं देता। लेकिन इन तीनों रीजंस को रिफ्यूट करने के लिए एक ही काउंटर पॉइंट है, और वो ये है कि होंकाई स्टार रेल भी तो होयो की गेम है, उसमें तो स्किप बटन दिया हुआ है। तो इसका एक ही रिस्पॉन्स है कि नफरत करता है होयो गेंशिन प्लेयर से। But on a serious note, HoYo का गेंशिन में स्किप बटन ना देने का रीजन हमेशा सीक्रेट ही रहेगा शायद, और ये स्किप बटन गेंशिन में कभी नहीं आएगा, चाहे आप गेम में कितना ही पैसा एज अ प्लेयर स्पेंड कर लो, जो कि आपको नहीं करना चाहिए। और क्यों नहीं करना चाहिए अगर ये जानना है तो ये वीडियो देखो कि मैं अपने लाइव स्ट्रीम पे अकाउंट रिव्यूज क्यों नहीं करने वाला हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमो वाह।